Welcome दोस्तों, CRIC FANTASY LEAGUE में आपका स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में हम टीम बनाएंगे क्लब फ्रेंडली का मैच जो खेला जाएगा Derby County versus Manchester United के बीच में। वीडियो ध्यान से सुनना, अगर कुछ करना चाहते हो, कहीं ना कहीं दोस्तों प्लेयर मिस आउट होते हैं तो मैं सारे प्लेयर के बारे में आपको बताना स्पेशली इस वीडियो में बताऊंगा, बट अगर आप लोग ध्यान से सुनते हो तो मैच बहुत ही शानदार जाने वाला है। बात करें डर्बी काउंटी का, तो डर्बी काउंटी इंग्लैंड का सेकेंड डिवीज़न खेलता है, जहां पे दोस्तों ये 21वें नंबर पे फिनिश किए थे, 46 मैचेस खेले थे, 36 गोल किए थे और 58 गोल कंसीड किए थे। Defensive wise plus offensive wise दोनों तरीके से दोस्तों कहीं ना कहीं डर्बी काउंटी बहुत ही बैक रहा है। वहीं मैनचेस्टर यूनाइटेड की बात करें तो इंग्लैंड का फर्स्ट डिवीजन प्रीमियर लीग खेलता है दोस्तों। तो दोनों टीमों में क्वालिटी बहुत ज़्यादा डिफरेंस है क्वालिटी की। वहीं डर्बी काउंटी की बात करें दोस्तों तो ये सेकंड डिवीज़न खेलता है, मैनचेस्टर यूनाइटेड फर्स्ट डिवीज़न खेलता है। उसके साथ साथ सबसे बड़ी बात है दोस्तों कि डर्बी काउंटी के पास ना तो अटैक ठीक है ना तो डिफेंस ठीक है। हाँ, ये एक या दो डिफेंडर साइन किए हैं स्पेशली प्रीमियर लीग से शेफील्ड यूनाइटेड के, जो मुझे लगता है स्पेशली इस मैच में थोड़ा सा अच्छा कर सकते हैं। वहीं मैनचेस्टर यूनाइटेड की बात करें दोस्तों तो इनके बहुत बड़े बड़े इंपॉर्टेंट प्लेयर इस मैच में मिस आउट करने वाले हैं। तो वीडियो ध्यान से सुनना, कहीं ना कहीं ये मैच भी अपना शानदार होने वाला है। बात करें मैच की तो साढ़े पाँच बजे मैच होगा स्प्राइट पार्क से। सस्पेंशन इंजरी की बात करें डर्बी काउंटी से एक कंसर्न है, क्रिस्टियन बिलिक आउट है, इंजर्ड हैं। वहीं मैनचेस्टर यूनाइटेड से बात करें दोस्तों तो David de Gea, Victor Lindelof, Harry Maguire, Luke Shaw, Diogo Dalot, Paul Pogba, Bruno Fernandes, Mike Marcus Rashford, Edinson Cavani, Fred, Amad Diallo, Eric Bailly, ये सभी बाहर हैं दोस्तों, ये सभी नहीं खेलेंगे। स्पेशली ये सभी अभी तक आ, अपने आ, दोस्तों आ, क्लब को ज्वाइन ही नहीं किए हैं। बात करते हैं दोस्तों यहाँ से स्टार्टिंग लाइनअप की, तो डर्बी काउंटी का प्लेइंग इलेवन जो हो सकता है कुछ इस तरीके से दिख सकता है। फोर थ्री थ्री का अटैक हो सकता है स्पेशली इनका। डेविड मार्शल कीपर होगा। नाथन ब्रीने की बात करें दोस्तों तो ये आपको राइट बैक पे खेलते हुए दिख जाएंगे। जो चैंपियनशिप का मैच खेले हैं, इकतालीस मैचेस खेले हैं, चार असिस्ट किया है। बंदे के अंदर क्वालिटी है असिस्ट गोल करने की। अगर किसी एक डिफेंडर को यहाँ से अटैकिंग वाइज ट्राई करना है तो आप यहाँ से बिरने के साथ जा सकते हो। ये दोस्तों शेफील्ड यूनाइटेड से खेलता है, एक डिसेंट सा पिक हो सकता है। स्पेशली मुझे ऐसा लगता है यहाँ पे अगर आप रिस्क टेकर हो तो इसके साथ जा सकते हो। पिछला सीजन भी इसका शानदार गया था, एक गोल और सात असिस्ट किया था। एक डिफेंडर अगर सात असिस्ट करता है दोस्तों तो कहीं ना कहीं उसके पास क्वालिटी है।
फिल जगिलका की बात करें, शेफील्ड यूनाइटेड से खेलते हैं, प्रीमियर लीग दस मैचेस खेले थे, विथआउट गोल असिस्ट रहे थे। सेंटर बैक पे आपको दिख जाएंगे। रिचर्ड स्टीयरमान की बात करें दोस्तों तो ये आपको सेंटर बैक, राइट बैक दोनों बैक पे खेल सकते हैं, वर्सटाइल प्लेयर है। इक्कीस मैचों में एक असिस्ट किया था, पिछला सीजन भी इनका विथआउट गोल असिस्ट रहा था। ग्रैमी सिन्नी की बात करें, ये स्कॉटिश फुटबॉलर है, ये आपको स्पेशली सेंटर बैक पे दिख सकते हैं, डिफेंसिव मिड पे दिख सकते हैं। इकतालीस मैचों खेल इकतालीस मैच खेले थे, तीन गोल एक असिस्ट किए थे। वहीं इनका जो पिछला सीजन था तेईस मैचों में दो गोल एक असिस्ट किए थे। ये इस टीम से सबसे ज़्यादा टेकल्स करते हुए दिख सकते हैं। बात करें यहाँ से दोस्तों मैक्स बर्ड की, तो मैक्स बर्ड कहीं ना कहीं एक इंपॉर्टेंट पिक हो सकते हैं डिफेंसिव वाइज। आप चाहो तो मैक्स बर्ड के साथ जा सकते हो। मैक्स बर्ड ये आपको डिफेंसिव मिड पे दिखेंगे, विथआउट गोल असिस्ट सीजन रहा, पिछला सीजन भी ये सिर्फ दो असिस्ट किए थे। लुइस सिबली की बात करें तो ये भी डिफेंसिव मिड पे आपको दिखने वाले हैं, तीस मैच खेले हैं, एक गोल किए हैं। वहीं पिछला सीजन इनका बहुत ही अच्छा गया था, बट ये वाला सीजन इनका गंदा गया है। जेसन नाइट की बात करेंगे, स्पेशली इस टीम का सबसे बेस्ट प्लेयर कह सकते हैं दोस्तों डिफेंसिव वाइज। ये आपको सेंटर मिड पे दिख सकते हैं, तिरालीस मैचेस खेले थे, दो गोल किए थे। वहीं इकतीस मैचेस पिछले सीजन में खेले थे, छः गोल किए थे। तो अभी के लिए मेरी टीम में जेसन नाइट आपको दिखने वाले हैं। टॉम लॉरेंस बहुत ज़्यादा इग्नोर किया जा रहा है, लेकिन दोस्तों इस टीम का सेकेंड बेस्ट स्ट्राइकर हम बोल सकते हैं, वेल्स फुटबॉलर है। इस सीजन दोस्तों ये तेईस मैचेस खेला था, तीन गोल एक असिस्ट किया था, बट पिछला सीजन सैंतीस मैचें खेला था, दस गोल और तीन असिस्ट किया था। कहीं ना कहीं थोड़ा सा डिफरेंशियल ट्राई करना है तो इसके साथ जा सकते हो। एक बात मैं डायरेक्ट आपको बताना चाहूँगा कि ये अगर गोल असिस्ट नहीं करता है तो आपको ज़्यादा डिफेंसिव पॉइंट नहीं देगा। स्ट्राइकर अगर गोल नहीं करते हैं दोस्तों तो कहीं ना कहीं वो आपको थोड़ा सा बैक ले जाएंगे। कॉलिन कजीम रिचर्ड की बात करें, अभी के लिए सिलेक्शन ऑफ परसेंटेज बहुत हाई है। सेफ जाने के लिए आप कॉलिन कजीम रिचर्ड्स के साथ जा सकते हो। अड़तीस मैचेस इस सीजन खेले हैं, आठ गोल और दो असिस्ट किए हैं। लगभग टॉम लॉरेंस की बात करें दोस्तों तो ये पर मैच दो शॉट पर गेम लगा देता है। वहीं रिचर्ड की बात करें तो ये दो शॉट से भी कम लगाते हैं। वहीं सैंतीस मैचों में आठ गोल किया है बंदा। वहीं लीगा मैक्स पाचुचा से खेलता है, चार मैचों में एक गोल किया है। मैं अभी के लिए रिचर्ड को इग्नोर कर रहा हूँ, सेफ जाना है रिचर्ड को ट्राई कर सकते हो। सोने अलूको की बात करें, इग्नोर कर सकते हो, एज ए विंगर खेलेंगे। बत्तीस मैचेस इस सीजन खेले हैं, दो गोल एक असिस्ट किए हैं। कहीं ना कहीं दोस्तों आप इनको इग्नोर कर सकते हो, स्पेशली हेड टू हेड में। तो यहाँ से जो मुझे लगता है इंपॉर्टेंट पिक हो सकते हैं, स्पेशली इनका कीपर। अगर किसी एक डिफेंडर को ट्राई करना है तो नाथन बिरने एक बेस्ट पिक हो सकते हैं। अटैकिंग वाइज, डिफेंसिव वाइज आपको ट्राई करना है, जगिलका के साथ जा सकते हो। बात करें इनके मिड से तो सिन्ने एक बेस्ट पिक निकल के आ रहे हैं, जो डिफेंडर है दोस्तों, मिड लिस्टेड है। वहीं पे यहाँ पे आप चाहो तो सिबली, जेसन नाइट, ये तीन प्लेयर दोस्तों आप ट्राई कर सकते हो, स्पेशली इनके कीपर के साथ। तो कहीं ना कहीं चार प्लेयर के साथ मैं जाने वाला हूँ स्पेशली इस मैच में, जहाँ पे Manchester United clear cut favourite होने वाले हैं। मोस्ट गोल असिस्ट की बात करें तो करीम रिचर्ड आठ गोल दो असिस्ट, वेगॉन पाँच गोल चार असिस्ट, लॉरेंस तीन गोल एक असिस्ट, चौधरी तीन गोल एक असिस्ट, सिन्ने तीन गोल एक असिस्ट। दोस्तों मैं एक बात आपको बताना चाहूँगा, आप प्लेइंग इलेवन जब आ जाए लाइनअप देख लेना, पोजीशन देख लेना, जो डिफेंसिव पोजीशन होती है उन्हीं प्लेयर पे आपको रिस्क लेना है, उन्हीं प्लेयर के साथ कहीं ना कहीं आप जा सकते हो। हाँ, सेफ जाने के लिए आप यहाँ से कॉलिन कजीम रिचर्ड के साथ खेल सकते हो। बात करेंगे दोस्तों यहाँ से सीनी तीन गोल एक असिस्ट, जे नाइट दो गोल, बिली दो गोल, यहाँ से सिबली एक गोल, रूनी एक गोल। रूनी खेलता है तो एक इंटरेस्टिंग पिक हो सकता है डिफेंसिव वाइज। इमुनसन एक गोल, रॉबर्ट्स एक गोल एक असिस्ट, बिस्डम एक गोल, बिरने चार गो चार असिस्ट किया है। बात करें दोस्तों मैनचेस्टर यूनाइटेड के प्लेइंग इलेवन की, तो मैनचेस्टर यूनाइटेड का प्लेइंग इलेवन कुछ इस तरीके से होगा। टॉम हिटन कीपर होगा, एरोन वान बिसाका ये आपको दिखेंगे राइट बैक पे, एक्सेल टूनेज टून टून टुआन जेबा दिखने वाले हैं, ये आपको दिखने वाले हैं सेंटर बैक पे। बात करें बिसाखा की, इस सीजन प्रीमियर लीग में चौंतीस मैचों में दो गोल चार असिस्ट किया है। एक बेस्ट पिक है, एक best pick captaincy vice captaincy का भी निकल के आता है। टूने टुआन जेबा की बात करें, ये आपको सेंटर बैक पे दिखने वाले हैं, प्रीमियर लीग खेलते हैं, सीजन ठीक ठाक इनका कह सकते हैं गया है। Will fish की बात करें दोस्तों, ये भी आपको सेंटर बैक पे दिखेंगे। प्रीमियर लीग में ज़्यादा चांस इसको इनको मिला नहीं है, बट प्लेयर अच्छा है। एलेक्स टेलेस की बात करें, ये आपको लेफ्ट बैक पे दिखने वाले हैं। प्रीमियर लीग के नौ मैचेस खेले थे, दो असिस्ट किए थे। अगर थोड़ा सा आपको रिस्क लेना है तो यहाँ से विशाखा के प्लेस पे आप टेलेस के साथ भी वाइस कैप्टनसी के लिए जा सकते हो। जेम्स गार्नर, मैं इस प्लेयर के साथ जाना चाहता हूं दोस्तों। चैंपियनशिप में चार गोल किया है, बट डिफ, एक डिफेंसिव मिड पे खेलता है, फिर भी चार गोल करना प्लेयर के अंदर क्वालिटी दिखाती है। अब बात करते हैं यहाँ से निमांजा माटी, ये भी आपको डिफेंसिव मिड पे दिखे। अगर ये अटैकिंग पोजीशन पे खेलेंगे दोस्तों तो कहीं ना कहीं माटी भी इंपॉर्टेंट हो जाएगा, इस बात को ध्यान रखना। वहीं पे एंड्रियास पेरेरा की बात करें, मुझे ऐसा लगता है इस मैच में पेरेरा एक बेस्ट पिक हो सकते हैं कैप्टेंसी वाइस कैप्टेंसी का जीएल में। इनको कैप्टेंसी वाइस कैप्टेंसी जरूर ट्राई करना, स्पेशली जीएल में। लाजियो से खेलता है, सीरिया छब्बीस मैचेस खेला था, एक गोल दो असिस्ट किया था। बात करें जुआन माटा की, तो ये अटैकिंग प्लेयर है, एज अ विंगर खेलेगा ना, नौ मैचेस खेला है प्रीमियर लीग का, एक गोल दो असिस्ट किया है। अभी के लिए अगर आपको सेफ जाना है तब वाइस कैप्टनसी आप दे सकते हो, बट कहीं ना कहीं मैं एज अ वाइस कैप्टन यहाँ से विशाखा के साथ जाऊंगा, अगर विशाखा स्टार्ट करता है तो। मेसन ग्रीनवुड की बात करें तो राइट विंग पे आपको दिखेंगे, इकतीस मैच खेले हैं, सात गोल दो असिस्ट किए हैं। इस टीम से अगर यही लाइनअप रहा दोस्तों तो इस लाइनअप से सबसे बेस्ट कैप्टनसी का पिक यहाँ पे ग्रीनवुड ही होने वाले हैं। एंटोनी लेंगा, ये मेरा पॉइंट पिक होगा, सबसे बड़ा मेरा पॉइंट पिक होने वाला है। मैं इस पर रिस्क लेने वाला हूँ। अगर आपको सेफ जाना है तो यहाँ से माटिप और परेरा दोनों में से किसी एक को ट्राई कर सकते हो in place of Elanga, but मेरी टीम में इलेंगा दिखेगा। लेफ्ट विंग खेलेगा, दो गोल एक असिस्ट, दो मैच खेला है, एक गोल किया है। तो मैं अभी के लिए इलेंगा के साथ जा रहा हूं दोस्तों। मैं फिर से बोलूँगा सेफ जाना है, माटिप और परेरा दोनों में से किसी एक के साथ जा सकते हो। इसका स्टैट्स मुझे अच्छा लगा, इसका रिकॉर्ड अच्छे लगे, तो उसी बेस पे मैं इलेंगा के साथ जाने वाला हूँ। बात करें दोस्तों इस टीम से मोस्ट गोल असिस्ट की, फर्नांडिस खेलेंगे नहीं, रैशफोर्ड खेलेंगे नहीं, कमानी खेलते हैं तो देख सकते हो। ग्रीनवुड, मार्टियल चार गोल तीन असिस्ट, मार्शियल खेलता है दोस्तों तो एक डिसेंट पिक हो जाएगा। मैकटॉमने खेलेंगे नहीं, डी जेम्स भी खेलता है तो मस्ट पिक होगा, टीम में होना चाहिए। पोग्बा तीन गोल तीन असिस्ट, बिसाखा दो गोल चार असिस्ट, मेग्योरे दो गोल एक असिस्ट, इलेंगा एक गोल, बीन एक गोल एक असिस्ट, फ्रेड एक गोल, माटा एक गोल दो असिस्ट। इसलिए मैं बोल रहा हूँ दोस्तों सेफ जाना है, आप यहाँ से आप यहाँ से दोस्तों सेफ जाना हो आपको तो इलेंगा के प्लेस पे आप माटिप और यहाँ से परेरा के साथ भी जा सकते हो। ये कहीं ना कहीं एक सेफ पिक होंगे। बात करें दोस्तों यहाँ से साकी तो एक गोल पाँच असिस्ट, लिंडोल्फ एक गोल एक असिस्ट, टेलेस आप इसको वाइस कैप्टनसी दे सकते हो, स्पेशली हेड टू हेड में बहुत ही अटैकिंग वाइज ये पुल बैक्स है। डायल डियालो की बात करें तो एक असिस्ट किया है। तो दोस्तों ये रहा मेरे अकॉर्डिंग प्रेडिक्शन, मुझे कुछ खास इस मैच में नहीं दिखा। मेरा स्कोर प्रेडिक्शन स्पेशली इस मैच में होने वाला है एक three nil Manchester United win. मुझे ऐसा लगता है मैनचेस्टर यूनाइटेड पूरे तरीके से इस मैच में डोमिनेट करने वाला है डर्बी काउंटी की। बात करते हैं ड्रीम इलेवन टीम प्रीव्यू की। तो दोस्तों अभी के लिए ये टीम मैं बना के रखा हूँ जहाँ पे जेमाटा है, इलेंगा है। मैं बार बार कहूँगा इलेंगा के प्लेस पे जो प्लेयर मैं बोला हूँ आप उसके साथ जा सकते हो। सेफ वाइस कैप्टन कहीं ना कहीं माटा भी हो सकते हैं दोस्तों, बट मुझे बिसाखा बेस्ट लगा है। आप चाहो तो बिसाखा के साथ एज ए कैप्टन भी जा सकते हो अगर आप रिस्क टेकर हो तो। सेकंड यहाँ से टेलस के साथ जा सकते हो एज ए वाइस कैप्टनसी, कहीं ना कहीं ये एक अच्छे पिक हो सकते हैं। बाकी चीज़ें हम लोग प्रिडिक्शन में डिस्कस किए हैं, मैं फिर से बोलूँगा जाके एक बार प्रिडिक्शन सुन लो, हो सकता है वहाँ से आपको आइडिया मिल जाए कि किस प्लेयर के साथ जाना है। बाकी चीज़ें मैं यहाँ पे इस प्लेयर पे रिस्क लेने वाला हूँ, मैं इस प्लेयर के प्लेस पे किसी दूसरे को ट्राई कर सकता हूँ। वो प्लेयर कौन सा होगा आप जाके एक बार प्रिडिक्शन सुन लो, हम लोग डिस्कस किए हैं। ये दो प्लेयर कहीं ना कहीं इस टीम में सबसे बड़ा रिस्क दिख रहा है, तो इन दोनों प्लेयर के प्लेस पे मैं किस प्लेयर के साथ जा सकता हूँ, सेफ कौन से प्लेयर हो सकते हैं, वो सारी चीज़ें बताया हूँ, तो कहीं ना कहीं आप एक बार ध्यान से सुन लो। फिर मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and best of luck. Thank you दोस्तों।